Hello everybody, welcome to ARHAAN entertainment. देखो यार, मैं अननेसेसरी का कभी भी BOLLYWOOD वाले को कुछ भी बुरा नहीं बोलता, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि मूवी कोई भी इंडस्ट्री वाले बनाए, मूवी अगर अच्छी है तो वो देखने लायक है। लेकिन BOLLYWOOD वाले कुछ समय से बहुत ही वाहियात से वाहियात मूवीज़ बना रहे हैं और रीमेक तो उनका पीछा ही नहीं छोड़ रही है। अभी अक्षय कुमार की अपकमिंग मूवी कठपुतली का आपने ट्रेलर देखा होगा, जो कि एक ऑफिशियली साउथ की मूवी रस्सासन का रीमेक है। लेकिन अगर आप लोगों को murdermystery पसंद है और ओरिजिनल कहानी देखना है तो मैं आप लोगों को सजेस्ट करता हूँ एक ऐसी मूवी जो कि मलयालम इंडस्ट्री से बिलोंग करती है, बट ये हिंदी में अवेलेबल है। मूवी का नाम है Heaven. Just now have completed this particular movie. और मैं आपको एक ही चीज़ बोल सकता हूँ, अगर आपको एक murdermystery पर रोमांचक edge of the seat thriller movie देखना है तो इस वीडियो को आप पूरा जरूर देखना। इस मूवी की शुरुआत होती है केरला से, जहां पर हमें नजर आते हैं सर्कल इंस्पेक्टर पीटर। पीटर काफ़ी ईमानदार पुलिस ऑफिसर, ये हर केस को सीरियसली इन्वेस्टिगेट करते हैं। पीटर की वाइफ की डेथ हो गई है, लेकिन इसका एक बेटा है। खैर, अब कहानी में ट्विस्ट अब आता है जब एक फॉरेस्ट में एक डेड बॉडी मिलती है। अब उसके बाद क्या कुछ होता है ये सब कुछ जानने के लिए आपको देखनी पड़ेगी ये पर्टिकुलर मूवी। अगर बात कोई murdermystery की हो या कोई investigativethriller movie की हो और वो मूवी आपको कंटिन्यू सोचने पे मजबूर करे, आप यानी कि पूरी तरह से इन्वेस्ट हो जाओ उसमें, तो समझ लेना वो मूवी पूरी तरह से कामयाब है। और ये बिल्कुल वैसा ही करती है, स्टार्ट से लेकर एंड तक आप गेस करते हो कि भाई आखिर मर्डर किया किसने है, और जिस तरह से मूवी को एग्जीक्यूट किया वो एक परफेक्ट मूवी मेकिंग की निशानी है। मूवी के जो मेन कैरेक्टर है सर्कल इंस्पेक्टर पीटर, उनके कैरेक्टर को इस तरह से लिखा है, उनके बारे में छोटी से छोटी चीज़ें इसलिए बताई ताकि आपको पता चले कि पीटर आखिर कैसा है। पीटर से आप लोग पूरी तरह से इमोशनली कनेक्ट हो जाए, इस हिसाब से पीटर के कैरेक्टर को लिखा है। और इसी वजह से जैसे जैसे मूवी आगे बढ़ती है वैसे वैसे जो जो चीज़ें होती है वो हमें अच्छी लगने लगती है और कहीं ना कहीं इमोशनल बॉन्डिंग आप लोग पीटर से बना पाते हो। और आगे जो चीज़ें होती है वो मैं यहाँ पर बिल्कुल भी नहीं बताऊंगा। देखो यार, जितनी भी साउथ की मूवीज़ होती है, स्पेशली मैं अगर मलयालम इंडस्ट्री की मूवीज़ की बात करूँ तो वो मूवीज़ को फॉरेन लोकेशन पे शूट कम करते हैं और वो अपने केरला में शूट ज़्यादा करते हैं। केरला की जो खूबसूरती है वो आपको अगर देखना है तो किसी मलयालम मूवी को देखो, वो चीज़ों को एक अलग ही लेवल पे लेके जाते हैं। बीजीएम इस मूवी का बहुत अच्छा है, इमोशनल बीजीएम आपके दिल को पूरी तरह से तोड़ के रख देगा। और वो एक थ्रिलिंग वाला जो बीजीएम होता है जहाँ पे आपका दिल धड़कने लगता है, तो वो बीजीएम भी आपको यहाँ पर सुनने को मिलता है। एक्टर्स के परफॉर्मेंस की बात करो तो हर एक एक्टर ने अपने हिस्से के रोल को बहुत अच्छी तरह से किया है, लेकिन जिस एक्टर ने यहाँ पर पीटर का रोल प्ले किया है, कमाल है यार, मतलब बिना कुछ बोले उसने यहाँ पर बहुत कुछ बोल दिया अपने परफॉर्मेंस के थ्रू। मूवी का डायरेक्शन की मैं तारीफ करता हूँ, एज ऑफ the seat रखा उन्होंने, स्टार्ट से लेकर एंड तक ऑडियंस को सोचने पर मजबूर कर दिया उनके डायरेक्शन ने। मिला के मैं आपको कह सकता कि वो murdermystery या ये वो investigativethriller movie है जो काफ़ी वक्त से देखना चाह रहे थे। अगर आप लोगों को BOLLYWOOD की उन रीमेक से या उन बकवास मूवी से बोरियत हो चुकी है तो ये मूवी आप अपने घर पे अपनी फैमिली के साथ बैठ के देख सकते हो। मूवी में कुछ भी अश्लील नहीं है। मैं इसको रेटिंग दूंगा 8.5 आउट ऑफ 10। कॉन्सेप्ट पर मूवीज बनती रहनी चाहिए ताकि एज एन ऑडियंस जो एंटरटेनमेंट लवर उनके लिए एक रिलीफ हो नल्ली पिक्चरों से। तो बस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye.